नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल A.S.Education Classes में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं शिक्षा मनोविज्ञान की दो महत्वपूर्ण विधियां जिनका नाम है आगमन विधि और निगमन विधि। दोस्तों इस वीडियो में हम आगमन विधि और निगमन विधि के बारे में पूरी डिटेल से अध्ययन करेंगे, उनकी क्या-क्या विधियां हैं, उनके क्या-क्या गुण हैं, क्या दोष हैं और उनके कौन-कौन से चरण होते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें और दोस्तों साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी आपको तुरंत नोटिफिकेशन के रूप में मिलेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आगमन विधि की। आगमन विधि को इंग्लिश में हम Inductive method बोलते हैं। Inductive दोस्तों इस विधि में क्या होता है कि इस विधि में प्रत्यक्ष अनुभव, जो कि हम देखते हैं, सामने जो होता है वो देखते हैं, उदाहरणों, सबसे महत्वपूर्ण बात उदाहरणों तथा प्रयोगों का अध्ययन कर नियम निकाले जाते हैं। यानी कि इस विधि में सबसे पहले उदाहरण दिए जाते हैं, उदाहरण दिए जाते हैं जो कि विशिष्ट होते हैं। यह विधि विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती है। इस विधि में सबसे पहले उदाहरण दिए जाते हैं, फिर नियम निकाला जाता है तथा ज्ञात तथ्यों के आधार पर उचित सूझबूझ से निर्णय लिया जाता है। तो दोस्तों इस विधि में हमने सीखा कि आगमन विधि एक ऐसी विधि है जिसमें सबसे पहले उदाहरण दिए जाते हैं, फिर नियम बनाया जाता है उन उदाहरणों से। तो इसको बोलते हैं हम आगमन विधि, Inductive method. इसमें क्या होता है, इसमें शिक्षक छात्रों का जो अध्ययन कराता है वो प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर, यानी जो प्रत्यक्ष होता है, जो हमें दिखाई देता है, उससे उसका प्रमाण क्या मिलता है उसकी ओर अध्ययन कराता है। स्थूल से सूक्ष्म की ओर और विशिष्ट से सामान्य की ओर अध्ययन किया जाता है आगमन विधि में। तो दोस्तों ये इसकी महत्वपूर्ण तीन महत्वपूर्ण तीन बिंदु हैं, प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर एवं विशिष्ट से सामान्य की ओर आगमन विधि में अध्ययन किया जाता है। दोस्तों इनमें से क्वेश्चन बनता है कि आगमन विधि में अध्ययन किया जाता है सामान्य से विशिष्ट की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, तो हमारा आंसर होगा विशिष्ट से सामान्य की ओर। अब बात करते हैं दोस्तों आगमन विधि में कौन-कौन से स्टेप्स यानी कौन-कौन से चरण होते हैं। तो सबसे पहला चरण होता है आगमन विधि में सर्व सबसे पहले हम एक उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, यानी कि एक एग्जाम्पल देते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में हम ले सकते हैं कि जब बंदूक हम चलाते हैं तो बंदूक पीछे की ओर तेजी से झटका मारती है, यानी पीछे की ओर तेजी से लौटती है, तो ये एक उदाहरण हुआ। अब सेकंड स्टेप है वो है इस उदाहरण का निरीक्षण किया जाता है, यानी ऑब्जर्व करते हैं हम, इसको करके देखते हैं। तीसरा इसका स्टेप है इस उदाहरण के आधार पर एक नियम बनाया जाता है जिसे सामान्यीकरण कहते हैं, यानी जनरलाइजेशन। दोस्तों ये जो हमने उदाहरण दिया वो न्यूटन का तृतीय नियम होता है, तो हमने न्यूटन का तृतीय नियम का एक नियम बना लिया और उस नियम का परीक्षण करके उसका सत्यापन किया जाता है, फिर उसका टेस्टिंग एंड वेरिफिकेशन किया जाता है, उसको बार बार करके देखा जाता है कि ये अपने मानकों पर, स्टैंडर्ड्स पर खरा उतर रहा है या नहीं, तब जाके वो नियम बनता है। तो दोस्तों आगमन विधि में सबसे पहले हम एग्जाम्पल देते हैं, फिर उसका निरीक्षण करते हैं और फिर उसका सामान्यीकरण यानी जनरलाइजेशन और उसका लास्ट में टेस्टिंग एंड वेरिफिकेशन करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आगमन विधि के गुण, कौन कौन सी प्रॉपर्टी है Inductive method की। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी है वो है यह एक वैज्ञानिक विधि है, यानी एक साइंटिफिक मेथड है जिसमें बालकों में नवीन ज्ञान को खोजने का मौका उपलब्ध होता है। दूसरा है ज्ञात से अज्ञात की ओर इसमें अध्ययन किया जाता है, यानी ज्ञात से अज्ञात की ओर, जो हमें ज्ञात है वो सबसे पहले बताया जाता है और जो ज्ञात नहीं है उसको बाद में बताया जाता है। सरल से जटिल की ओर चलकर बालकों में से मूर्त उदाहरणों से सामान्य नियम निकलवाए जाते हैं, यानी उन्हें पहले उदाहरण दिए जाते हैं फिर उनसे नियम निकलवाए जाते हैं, जिससे बालकों में जिज्ञासा बनी रहती है, क्यूरियोसिटी बनी रहती है। स्वयं से अधिगम करने के कारण अधिगम अधिक स्थायी रहता है, यानी बच्चा इसमें जब उदाहरण खुद देखता है, खुद सामान्य नियम बनाता है, तो यह अधिगम जो है वो स्थायी बना रहता है। अगला है बालक स्वयं ही समस्या का निवारण करके अपने विश्लेषण से प्राप्त करते हैं, यानी कि जो उसके पास समस्या होती है उसको निवारण करके और एक नियम बनाते हैं जिससे उनका अधिगम स्थायी रहता है। व्यवहारिक और जीवन में लाभप्रद विधि है, ये विधि बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभप्रद विधि होती है। अब बात करते हैं दोस्तों इस विधि के दोष, यानी demerits of demerits of inductive method. तो सबसे पहला जो डीमेरिट है वो है समय अधिक लगता है, क्योंकि इसमें सबसे पहले उदाहरण दिए जाते हैं, कई सारे उदाहरण दिए जाते हैं, तो ये इसमें समय बहुत ज़्यादा लग जाता है। दूसरा है अधिक परिश्रम और सूझ की आवश्यकता होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। और सूझ, सूझ का मतलब होता है कि हमें बहुत सारे नियम बनाए, नियम बहुत सारे उदाहरण दिए जाते हैं, उन उदाहरणों से हमें नियम बनाना बनाना होता है, तो इसमें बहुत ही समझदारी की आवश्यकता होती है। तीसरा है एक तरह से अपूर्ण विधि है, क्योंकि खोजे गए नियमों या तथ्यों की जांच के लिए निगमन विधि की जरूरत होती है। अगला है बालक यदि किसी अशुद्ध नियम की प्राप्ति कर ले तो उसे सत्य को प्राप्त करने में अधिक श्रम और असम की आवश्यकता होती है। दोस्तों ये थे आगमन विधि के महत्वपूर्ण दोष। ये थी दोस्तों आगमन विधि। अब बात करते हैं हम निगमन विधि की। इंग्लिश में इसको डिडक्टिव मेथड बोलते हैं। डिडक्टिव मेथड यानी कि इस विधि में सबसे पहले हम एक नियम देते हैं और उस नियम के आधार पर उदाहरण बताए जाते हैं। सबसे पहले नियम दिया जाता है और फिर उदाहरण बताए जाते हैं।
तो ये विधि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये छोटी कक्षाओं में अक्सर प्रयोग में की जाती है। इस विधि में पहले से स्थापित नियमों और सूत्रों का प्रयोग करके अध्यापक छात्रों को समस्या का समाधान करके सिखाते हैं। यानी इसमें सबसे पहले नियम बता दिया जाता है या गणित में इसमें सबसे पहले सूत्र बता दिया जाता है कि इस सूत्र पर ऐसे सवाल आधारित होंगे, तो उस सूत्र के हिसाब से बच्चा सवाल को करता चला जाता है। लेकिन हमने आगमन विधि में पढ़ा था कि इसमें सबसे पहले उदाहरण दिए जाते हैं, फिर उसके बाद नियम बनाए जाते हैं। लेकिन इसमें इसका जस्ट अपोजिट होता है, इसमें सबसे पहले नियम बताए जाते हैं, फिर उनके उदाहरण बताए जाते हैं। इसमें क्या होता है कि नियम से उदाहरण की ओर चला जाता है, यानी सबसे पहले यानी कि सबसे पहले इसमें नियम से उदाहरण की ओर, यानी सबसे पहले नियम बताया जाता है, फिर उदाहरण बताए जाते हैं। सामान्य से विशिष्ट की ओर चला जाता है, यानी पहले नियम बताए जाते हैं फिर उदाहरण। तो ये होता है सामान्य से विशिष्ट की ओर, ये एक महत्वपूर्ण गुण होता है इसका, पेपर में कई बार पूछा जा चुका है। सूक्ष्म से स्थूल की ओर चला जाता है, प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर चला जाता है, यानी कि पहले प्रमाण देना होता है, यानी नियम बता दिया जाता है, फिर उसके उदाहरण दिए जाते हैं, यानी कि प्रत्यक्ष की ओर चला जाता है। तो ये निगमन विधि के महत्वपूर्ण नियम है। अब बात करते हैं निगमन विधि के चरण, यानी कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, स्टेप्स ऑफ deductive method. सबसे पहला है परिभाषा। शिक्षक छात्रों के समक्ष कोई परिभाषा प्रस्तुत करता है, फिर परिभाषा प्रस्तुत करता है या नियम प्रस्तुत करता है, इसको नियम भी बोल सकते हैं हम परिभाषा को। फिर उदाहरण दिया जाता है, यानी कि आगमन विधि के जस्ट अपोजिट होती है। शिक्षक परिभाषा को सिद्ध करने के लिए उदाहरण का प्रयोग करता है। अगला स्टेप है निष्कर्ष। शिक्षक उदाहरण के द्वारा किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है और लास्ट में छात्र उदाहरण की सहायता से किसी निष्कर्ष का परीक्षण करते हैं, ये लास्ट में परीक्षण किया जाता है। तो ये थे निगमन विधि के महत्वपूर्ण चरण। अब बात करते हैं निगमन विधि के गुण, कौन कौन से गुण हैं। तो सबसे पहला गुण है, यह एक सरल और सुविधाजनक विधि है, स्मरण शक्ति के विकास में सहायक होती है, संक्षिप्त और व्यवहारिक विधि है, बालक तेजी से सीखता है, यानी कि यह छोटी कक्षाओं के लिए यह उपयुक्त विधि होती है। अब बात करते हैं निगमन विधि के दोष। रटने की शक्ति पर बल देती है, बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें सबसे पहले नियम बता दिया जाता है, फिर उदाहरण बताए जाते हैं, तो ये एक तरह से रटाया जाता है। निजी विश्लेषण क्षमता का प्रयोग न करने के कारण मानसिक विकास और कल्पना शक्ति का विकास बाधित होता है, यानी कि इसमें ना तो मानसिक क्षमता का विकास होता है और ना ही शक्ति का विकास होता है। रटा हुआ ज्ञान स्थायी नहीं रह पाता है, इसमें रटा जाता है जो कि ज्ञान स्थायी नहीं हो पाता है। छोटी कक्षाओं के लिए सर्वप्रथमता अनुपयुक्त विधि है, यानी कि अगर छोटी कक्षा में अगर हम इस पीरियड को पढ़ाया जाता है तो ये अनुपयुक्त विधि है, लेकिन आजकल क्या किया जाता है कि इसी विधि का प्रयोग ज़्यादा किया जा रहा है। दोस्तों ये थी आज का हमारा बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक आगमन विधि और निगमन विधि। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।